हेलो दूस्तों आज में इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप कैसे एगेने समिलेटर को अपने फोन में सेट अप कर सकते हो और साथ में एक ट्रिक भी बताने वाला हूँ जिससे आप वी आईपी का फोर डेस ट्राइल जो है वो आप फ्री में मल्डिपल टाइम यूज कर सकते हो तो मल्डिपल टाइम यूज करके आप चाहे जितना चाहे उतने दिन आप इस इमिलेटर का यूज कर सकते हो तो वीडियो को ध्यान से देखना इस वीडियो में सारी चीज़े में कवर करने वाला हूँ तो मैं आ चुका अपने मॉबाइल के स्क्रीन पे और यहां पर हमें आपको दो फाइल दिखाऊंगा जो है एक EGNS का APK फाइल और दोसरा है स्विच ड्रॉइड तो यह दोनों चीज़े आपको डाउलोड करनी है और कहां से डाउलोड करनी है मैं आपको बता देता हूँ तो आप करो में जाकर सर्च करेंगे EGNS एमिलेटर APK तो दूरलोड कर सकते हों तो यहां से आपको फोल्डर मतला फाइल डाउलोड हो जाएंगे और आपको APK file install कर लेना है अपने phone में जैसे कि मैं यहाँ कर ले रहा हूँ अब APK file install होने कबाद हमको वो switch droid जो file है उसको extract करके और अपने phone के storage में paste करना है जैसे कि मैं कर रहा हूँ किसी folder के अंदर paste नहीं करना है अपने phone के storage में ही बस paste कर देना है जैसे बागी सारे फोल्डर होते न वैसे ही किसी फोल्डर के अंदर पेस्ट मत करना वरना एगने से एमिलेटर जो है फ्ले नहीं हो पाईबा अब यहाँ पे हमारा काम हो चुका है तो अब मैं जाता हूँ यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं इसको पेस्ट कर दिया हूँ सुज ट्रोड करके एक फोल्डर बन चुका है अब मैं जाता हूँ अपने एमिलेटर में तो यहाँ पे मैं एमिलेटर को ओपिन कर लेता हूँ अब यहाँ पे एगरी पे आप क्लिक कर देना पिर कुछ permission मांगे को स्कॉलाओ कर देना है अब यहां पर setting इस्टार्ड लिखा है तो यहां पर आप setting कर लेना अपना यहां पर add new पर करोगे तो फिर यहां पर आपको दो उपर चीजी दिख रही होंगे एक है switch droid फोल्डर इसको select करना है और दोसरा नीचे वाला है आपको डाउलोड करना है तो यहां पर मैं switch droid को कर लेता हूँ तहां पर मैं auto scan पर click करूंगा तो automatic यह folder है switch droid को detect कर लेगा यहां पर मुझे select कर लेना है अब वैसा ही हमको नीचे वाले गेम वाले को भी कर लेना है. तो जहांप भी आपका गेम होगा वो आटमेटिक डुटेट करके एक सेलेट कर लेगा. अब यहांपे नीचे है कुछ सेटिंग्स जो अपने हिसाब से आप कर लेना. ठीक है अब यहाँ पे हमारा काम हो चुका है अब यहाँ पे देखे, games हो होने लगा पर हमें इसका account भी बनाना पड़ेगा क्योंकि बिना account भना यह चलता नहीं है आपको पताई होगा तो यहाँ पर account बनाना पड़ेगा आप यहां पर email मांग रहा है तो यहां पर email आप multiple time अगर आप चाहते हो 4 days का VIP trial तो आप बार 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 तो Gmail बना नहीं सकते हैं तो यहां पर trick है आप Chrome में जा करके आप यहां पर temporary email कर सकते हो या फिर search कर सकते हो fake Gmail तो यहां पर यहां पर fake Gmail आप click करोगे तो यहां पर उपर एक side देखे कि इस पर आप click कर देना तो मैंने इस पर click कर देया है तो उपर net थोड़ी speed slow है तो थोड़ा time लग रहा है तो इस तरीके से आप मतलब बार बार Gmail बनाने से अच्छा है कि आप इसी तरीके से fake Gmail का यूज़ करके आप बार बार 4 days का VIP trial बार बार यूज़ कर सकते हो और चाहे जितना दिन चाहो इस emulator का यूज़ कर सकते हो तो यहां पर खुल नहीं रहा है तो यहां पर खुल चुका है तो मैं यहां पर दिखा देता हूँ इसको यूज़ कैसे करना है तो यहां पर आप क्या करना है यहां पर आपको एक Gmail दिखेगा यहां पर लोडिंग हो रहा है उसी में आपको Gmail दिखेगा तो यहां पर Gmail दिखा इसको तो कॉपी कर लेना, कॉपी करने के बात आपको इमिलेटर में चले जाना आए, जहाँ पर इमेल लिखा है, वहाँ पर पेस्ट कर देना इसे, पेस्ट कर दिया, अब सेन्ड कोड पर क्लिक कर देना, तो यहाँ पर कुछ, एक मेसेज पॉप अफोगा, जो बता आपको की करके इस inbox को open कर लेना open करने के बाद आपको code दिखेगा यहां पर मैं कर लेता हूं अब मैं फिर नीचे जाता हूं तो यहां पर आप देख सकते हो हमारा code आ गया है मैं इस पर सेलेट करके copy कर लेता हूं अब फिर यही code हमें यहां पर paste कर देना है अब फिर आपको जो चाहिए वह password डालना हूं डाल देना मैं यहां पर ऐसे ही कुछ password डाल देता हूं और यहां पर registration पर क्लिक कर देता हूं तो यहां पर देख सकते हो हमारा जो है free VIP का trial मिल चुका है अब मैं इसको यूज कर सकता हूं यहां पर email और username याद रखना यहां पर फिर से डालना पड़ता है तो आप डालते वक्त ध्यान रखना तो यहां पर मैंने लॉग इन कर लिया अब हमारा सब कुछ हो चुका है अब मैं गेम चालो करके आपको दिखाने वाला हूं तो यहां पर मैं वाल फैरिस को open करता हूं यह यह बस ऐसे सेटिंग दिखाने के लिए मैं आपको किया होगी आप अपने हिसाप सेटिंग कर सकते हो तो आपको कुछ सेटिंग देखने मिलेगी जो की गलोबल सेटिंग होती है तो फिर आप कस्टम सेटिंग बिदा करके आप अपने हिसाप से यहां पर सेटिंग कर सकते हो तो मैं अपने हिसाप से कर लेता हूँ और फिर ग्रैफिक ड्राइवर में जागर के आप 611 को सेट कर सकते हो या फिर आपको गेम के हिसाब से जिस पे आपका गेम अच्छा चले उसको आप सेलेक्ट कर लेना अब यहाँ पे मैं कुछ सेटिंग कर लेता हूं अपने गेम के हिसाब से तो आप अपने हिसाब से कर लेना जो भी आप गेम प्ले कर रहे हो इसके हिसाब से आप सेटिंग कर लेना अब मैं गेम को प्ले करता हूं हाँ तो हमारा गेम हो चुका है स्टार्ट इस तरीके से आप एगने सेमिलेटर को अपने फोन में सेट अप कर सकते हो और साथ में आप फ्री में मर्लिबल टाइम व्याइपी ट्राइल ले सकते हो तो वीडियो में इतना ही था अगर आप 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 वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्स्क्राइब कर देना इस वीडियो को लाइक कर देना इस वीडियो को लाइक कर देना कर देना कर देना कर देना कर देना